मूवी की स्टार्टिंग में हम एक सिटी को देखते हैं, जो कि काफ़ी बुरी तरह से बर्बाद हो चुकी थी कि तभी सीन कट होता है और हम दो दिन पहले का समय देखते हैं, जहां हम जूडी नाम की एक डॉक्टर को देखते हैं जो कि अपने क्लिनिक में बैठी थी। इसी बीच उसकी असिस्टेंट बैका वहां आकर जूडी से छुट्टी मांगती है ताकि वो अपने बॉयफ्रेंड स्कॉटी के साथ उस दिन होने वाले बेसबॉल मैच को देख सके। वहीं अब सीन उसी बेसबॉल ग्राउंड पर शिफ्ट होता है, जहाँ सिक्योरिटी के लिए डेविड और रसल नाम के दो पुलिस ऑफिसर्स मौजूद थे। दरअसल डेविड जूडी का हस्बैंड होता है और अब मैच के दौरान रोरी नाम का एक आदमी गन लेकर ग्राउंड में घुस गया था, जिस पर डेविड उसे रोकने जाता है, मगर रोरी उसी पर अपनी गन पॉइंट कर देता है और उसे ऐसा करता देख डेविड को लगता है कि वो ड्रंक है, जिसके कारण वो ऐसा बिहेव कर रहा है। मगर तभी रोरी गन की ट्रिगर दबाने की कोशिश करता है, लेकिन इससे पहले कि वो ट्रिगर को दबा पाता, डेविड उस पर अपनी गन से शूट कर देता है, जिससे रोरी की अब मौके पर ही मौत हो गई थी। जिसके बाद डेविड उसकी बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए ले जाता है, जहां अब रोरी की वाइफ और उसका बेटा भी आ गया था। तब डेविड उन्हें बताता है कि उसने शराब के नशे में मुझ पर गन पॉइंट कर दी थी, इसलिए मुझे मजबूरन उस पर शूट करना पड़ा, जिसे सुनकर रोरी की वाइफ डेविड को एक थप्पड़ मार देती है और कहती है कि रोरी ने शराब दो साल पहले ही छोड़ दी थी। इतना कहकर वो अपने बेटे के साथ वहाँ से चली जाती है। उसी रात अब डेविड को उस हादसे की वजह से नींद नहीं आ रही थी, साथ ही साथ उसे काफी गिल्टी फील हो रहा था, लेकिन जूडी उसे किसी तरह शांत कर देती है। नेक्स्ट डे जब डेविड अपने ऑफिस जाता है तो तब उसके पास डॉक्टर का कॉल आता है और वे उसे बताते हैं कि रोरी ने किसी टाइप का नशा नहीं किया था। जिसके बाद डेविड अब उसी बेसबॉल ग्राउंड में जाता है जहां उसे बेन नाम का आदमी दिखता है, जो कि कुछ सोच रहा था कि तभी डेविड उससे पूछता है कि क्या सब ठीक है, तो बेन उसे कहता है कि हाँ सब ठीक है, और बस इतना कहकर वो वहाँ से चला गया था। वहीं अब बेन की वाइफ उसके अजीब बिहेवियर को देखकर जूडी को बुलाती है। फिर जूडी बेन का चेकअप करती है और कहती है कि ज्यादा स्ट्रेस होने की वजह से वो ऐसा बिहेव कर रहा है। उसी रात बेन अब अपने फार्म हाउस में कुछ काम कर रहा था, जिसे देखकर उसकी वाइफ उसके पास जाती है, लेकिन उसे फार्म हाउस में कोई नहीं दिखता। तभी वो अपने बेटे की चीख सुनती है, जिसके बाद वो वापस अपने घर में आ जाती है। तो तब उसका बेटा उसे बताता है कि उसका डैड यानी कि बेन चाकू लेकर घर में घूम रहे हैं, जिनसे बचने के लिए अब वे दोनों एक अलमारी में खुद को बंद कर लेते हैं। लेकिन बेन वहाँ भी आ जाता है, मगर उससे वो अलमारी नहीं खुलती, जिसके कारण अब वो पूरे घर को ही आग लगा देता है। और जब इसकी खबर डेविड को मिलती है तो तब वो बेन को जेल में बंद कर देता है कि तभी वहाँ कुछ हंटर्स का कॉल आता है, जो कि उसे बताते हैं कि उन्हें पानी में एक सोल्जर की डेड बॉडी मिली है, जिसे देखने के लिए डेविड अब वहाँ अपने साथी रसल और एक डॉक्टर को अपने साथ ले गया था, जहाँ वो डॉक्टर उसे बताता है कि ये सोल्जर एक पायलट था और शायद प्लेन क्रैश होने की वजह से इसकी मौत हुई होगी। जिसे सुनने के बाद डेविड रसल के साथ अब उस प्लेन को ढूंढने चला जाता है और थोड़ी देर तक ढूंढने पर उन्हें प्लेन मिल ही गया था, जो कि दरअसल पानी में डूबा हुआ था। जिसके बाद डेविड वाटर सप्लाई ऑफिस जाकर ये पता लगाने की कोशिश करता है कि वहाँ का पानी सबसे पहले आखिर जाता कहाँ है, जहाँ उसे पता चलता है कि वहाँ का पानी सबसे पहले रोरी के घर जाता है, जिसे जानकर डेविड अब काफी घबरा गया था। इसलिए वो वाटर सप्लाई रुकवाने के लिए वहाँ के मेयर के पास पहुँचता है और उसे ये सारी बातें बताता है, मगर मेयर उसकी बात नहीं मानता। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि दरअसल डेविड को लगता था कि वहाँ के पानी को पीने की वजह से ही रोरी उस दिन अजीब तरह से बिहेव कर रहा था और इसी वजह से वो अब मेयर के मना करने के बावजूद भी उस वाटर सप्लाई को बंद कर देता है। जिसके बाद जब वो अपने ऑफिस पहुँचता है तो वो देखता है कि वहाँ पर बेन अजीब सी हालत में पड़ा है, मगर तभी बेन अचानक से उठ जाता है, जिसे देखकर डेविड और रसल अब काफी डर गए थे और इसलिए वे उसे दूसरे जेल में शिफ्ट करने के लिए कॉल लगाते हैं, मगर ऑफिस में सिग्नल ना मिलने की वजह से उनकी कॉल नहीं लग पाती। इसलिए डेविड ऑफिस से बाहर आता है ताकि उसे वहाँ सिग्नल मिल सके और जैसे ही वो बाहर आता है तो तब उसे शहर में एक भी आदमी नहीं दिखता, जिसे देखकर वो अब थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। इसलिए वो कुछ दूर चलता है कि तभी उसे डॉक्टर के घर से ग्लास टूटने की आवाज आती है, जिसे देखने डेविड अब उसके घर में चला गया था, जहां वो एक आदमी को देखता है जिसके मुंह पर दरअसल स्टिचेस लगे थे। और जब डेविड उसके स्टिचेस को काट रहा था तो तब वो डॉक्टर अचानक से उस पर हमला करके उसे घायल कर देता है, जिसके बाद वो बोन सॉ लेकर उस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, मगर डेविड किसी तरह उससे बचकर उस डॉक्टर को ही मार देता है। वहीं आगे जब डेविड जूडी से कुछ बात कर रहा था तो तब जूडी को ऐसा लगता है कि जैसे कोई उनके घर के बाहर खड़ा है, इसीलिए डेविड उसे देखने के लिए अब बाहर आ गया था कि तभी कुछ सोल्जर्स वहां आकर उन दोनों को पकड़कर एक बस में ले जाते हैं। और यहाँ हम देखते हैं कि वहाँ रसल के साथ साथ कुछ और लोग भी मौजूद थे जो कि दरअसल उसी सिटी में रहते थे। जिसके बाद हम देखते हैं कि उन सोल्जर्स ने काफी लोगों को पकड़ रखा था और साथ ही वे सभी का टेम्परेचर भी चेक कर रहे थे, जिसके दौरान जूडी का टेम्परेचर हाई होता है, इसलिए वे सोल्जर्स उसे पकड़कर कहीं और ले जाने लगते हैं, जिसे देखकर डेविड उन्हें रोकने की काफी कोशिश करता है, मगर वे सोल्जर उसे बेहोश कर देते हैं। जिसके बाद होश में आने पर डेविड अब एक केविन नाम के आदमी से बात कर रहा था, जिससे उसे पता चलता है कि उन सोल्जर्स ने पूरी सिटी को सील कर दिया है और जो कोई भी वहां से भागने की कोशिश करता है वे सोल्जर्स उन्हें मार देते हैं। जिसे सुनने के बाद डेविड तुरंत एक ट्रक पर चढ़कर वहां से सीधा अपने ऑफिस में जाता है, जहां वो दरअसल अपनी गन ले रहा था कि तभी वहां रसल भी आ जाता है, जिसे डेविड बताता है कि जूडी प्रेग्नेंट है, इसी वजह से उसे हल्का सा फीवर था। तभी सीन कट होकर जूडी की तरफ शिफ्ट होता है, जहां वो खुद को एक बेड पर बंधा हुआ पाती है, जिसके साथ साथ वहां बेका भी मौजूद थी। लेकिन तभी जूडी देखती है कि एक आदमी फोर्क लेकर वहां मौजूद लोगों को बारी बारी मार रहा था और थोड़ी देर बाद वो आदमी बेका की ओर आता है, यानी कि अब मरने की बारी बेका की थी। मगर तभी जूडी उस आदमी का ध्यान अपनी तरफ कर लेती है, जिसके कारण वो आदमी अब जूडी को मारने के लिए उसके पास आता है। लेकिन तभी ठीक समय पर डेविड वहां आकर उस आदमी को शूट करके मार देता है, जिसके बाद अब वे चारों मिलकर उस बिल्डिंग से बाहर आ गए थे और बाहर आने के बाद अब वे सभी स्कॉटी के घर पहुंच गए थे, जहां उन्हें स्कॉटी भी मिल जाता है। लेकिन इसी बीच वहां कुछ सोल्जर्स आते हैं जिन्हें देखकर अब वे सभी छुप गए थे, मगर बदकिस्मती से उन सोल्जर्स ने अब स्कॉटी की मोम को पकड़ लिया था, जिन्हें बचाने के लिए स्कॉटी उनके पास जाता है, लेकिन वे सोल्जर्स बिना रहम खाए उसे और उसकी मोम दोनों को मार देते हैं। और उन्हें मारने के बाद एक सोल्जर डेविड की ओर बढ़ने लगता है, लेकिन डेविड और रसल बड़ी ही चालाकी से उस सोल्जर को पकड़ लेते हैं और उससे इन सब चीजों की वजह पूछते हैं कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो, जिस पर वो सोल्जर बताता है कि उसे इस बारे में कुछ नहीं पता, वो तो बस अपने लीडर के ऑर्डर को फॉलो कर रहा था। जिसके साथ साथ वो उन्हें ये भी कहता है कि अगर तुमने मुझे छोड़ दिया तो मैं तुम्हारे बारे में किसी को नहीं बताऊंगा, जिसे सुनकर डेविड ने अब उसे छोड़ दिया था। इसके बाद सभी डेविड के घर पहुंचते हैं ताकि वो डेविड की कार और कुछ जरूरी सामान लेकर दूसरे शहर जा सके। मगर डेविड के घर में रोरी की वाइफ और उसका बेटा मौजूद थे, जो कि काफी अजीब तरह से बिहेव कर रहे थे और जूडी के वहां आते ही वे उसे एक चेयर पर बांध देते हैं, जिसके दौरान डेविड भी अब वहां आ गया था और अब रोरी की वाइफ और उसका बेटा दोनों मिलकर डेविड को घायल कर देते हैं, जिसके दरमियान डेविड ने रोरी की वाइफ को किसी तरह मार दिया था, मगर तभी उसका बेटा डेविड पर गन पॉइंट कर देता है, जिसे देखकर रसल ठीक समय पर उसे शूट करके मार देता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि रसल भी अब काफी अग्रेसिवली बिहेव करने लगा था, जिसे देखकर जूडी को उस पर शक हो गया था। खैर वे इस बात पर ज्यादा ध्यान न देते हुए अपना सफर कंटिन्यू करते हैं, जिसके दौरान उन्हें रास्ते में एक हेलीकॉप्टर दिखाई देता है, जिससे बचने के लिए डेविड अब कार को एक वॉशिंग सेंटर में ले गया था और वहाँ भी कुछ लोग मौजूद थे जो कि काफी अजीब तरह से बिहेव कर रहे थे और उन्होंने अब कार वॉशिंग मशीन को चालू कर दिया था, जिसके बाद डेविड और रसल की उन लोगों के साथ काफी लड़ाई होती है, जिसके दौरान बैका मारी जाती है कि तभी वे सोल्जर मिसाइल से उनकी कार को ब्लास्ट कर देते हैं, जिस वजह से उन्हें आगे का सफर पैदल ही तय करना पड़ता है। वहीं थोड़ी देर चलने पर उन्हें वहाँ दो ट्रक दिखाई देते हैं, जिन्हें चेक करने पर उन्हें पता चलता है कि वे ट्रक अब किसी काम के नहीं है, क्योंकि उनके टायर्स स्पाइक स्ट्रिप्स की वजह से पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो चुके थे। कि तभी लकीली उन्हें वहाँ एक और कार आती हुई दिखाई देती है, जिसे देखकर डेविड सोचता है कि वे उस कार को लेकर दूसरी सिटी में जा सकते हैं और इसीलिए वो अब उस कार को रोकने की कोशिश करता है, मगर तभी रसल स्पाइक स्ट्रिप से उस कार को पलटा देता है और रसल को ऐसा करता देख डेविड अब काफी कंफ्यूज हो गया था कि उसने ऐसा क्यों किया। जिसके बाद वे तीनों उस कार के पास पहुंचते हैं, जहां वे देखते हैं कि उस कार में कोई और नहीं बल्कि वहां का मेयर था, जो कि उस सिटी से भाग रहा था। फिर डेविड उसके पास जाकर उस प्लेन के बारे में पूछता है, जिसे कि हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था, जो कि क्रैश होकर वहां पानी में डूब गया था। डेविड के पूछने पर मेयर उसे बताता है कि उस प्लेन में ट्रिक्सी नाम का एक वायरस था, जो कि बायोलॉजिकल वार के लिए टेक्सास में यूज होने वाला था, लेकिन किसी वजह से वो प्लेन वही पानी में ही क्रैश हो गया और वो वायरस यहीं फैल गया। और यहाँ पर हमें उस वायरस का इंक्यूबेशन पीरियड भी पता चलता है, जो कि 48 आवर्स का था, यानी कि उस वायरस से जो कोई भी इन्फेक्ट होगा वो 48 आवर्स में ही मर जाएगा, वरना ज़ॉम्बी की तरह बिहेव करने लगेगा, जैसा कि हमने अब तक मूवी में काफी लोगों को देखा था। वहीं अब डेविड के और कुछ पूछने से पहले ही रसल मेयर को मार देता है, जिसके कारण अब उन दोनों में काफी बहस हो गई थी, जिसके दौरान रसल अपनी गन डेविड पर पॉइंट कर देता है और उन्हें उसके साथ आगे चलने को कहता है।
रसल का ये बिहेवियर देखकर डेविड को अब ये कंफर्म हो गया था कि रसल भी उस वायरस से इन्फेक्टेड है। फिर कुछ देर तक चलने के बाद डेविड काफी चालाकी से रसल की गन उससे ले लेता है और उसे चुपचाप उसके साथ चलने को बोलता है, जिसके बाद रात होने पर वे तीनों अब उसी सोल्जर्स के कैंप तक पहुंच गए थे, जहां रसल उन्हें बताता है कि यहाँ पास ही में एक हाईवे है जहाँ से तुम भाग सकते हो। दरअसल रसल के पास एक प्लान था जिसे कि वो डेविड और जूडी के साथ शेयर करता है। वो उन्हें कहता है कि मैं वैसे भी इन्फेक्टेड हो चुका हूँ, तो मेरा तुम्हारे साथ जाने का कोई फायदा नहीं, और अगर किसी सोल्जर ने हमें वहाँ से भागता हुआ देख लिया तो हम सभी मारे जाएंगे, इसीलिए मैं उन सोल्जर्स को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करूंगा जिसका फायदा उठाकर तुम दोनों यहाँ से भाग जाना। लेकिन रसल के इस प्लान से वे दोनों बिल्कुल भी एग्री नहीं करते, जिसके कारण वो उन्हें किसी तरह मनाने की कोशिश करता है और आखिर में अब वे दोनों उसकी बात मान ही लेते हैं, जिसके बाद सभी चीजें उनके प्लान के मुताबिक होती है। वहीं आगे अब वे दोनों एक मॉल के पास पहुंच गए थे, जहां वे कुछ खाने के लिए अंदर जाते हैं कि तभी डेविड को वहां एक ट्रक दिखाई देता है, जिसे देखकर वो अब उस ट्रक की कीज को ढूंढने लगा था। दूसरी तरफ जूडी को अब वहां दो इन्फेक्टेड लोग दिखाई देते हैं, जिनसे बचने के लिए वो छुप गई थी कि तभी डेविड उसे लेकर ट्रक में चला जाता है और जैसे ही डेविड उस ट्रक को स्टार्ट करता है कि तभी वे दोनों इन्फेक्टेड लोग वहां आकर उन पर अटैक करने लगते हैं और अब डेविड और जूडी उनसे डरने की बजाय उनका डटकर सामना करते हैं, जिसके दौरान डेविड ने अब एक को जलाकर मार दिया था, वहीं दूसरे को जूडी ने गन से शूट करके मार दिया था, जिन्हें मारने के बाद अब वे दोनों उस ट्रक को लेकर वहां से जा रहे थे, जहां रास्ते में उन्हें उस ट्रक में रखे एक वॉकी टॉकी से ये पता चलता है कि वो सिटी अब पूरी तरह ब्लास्ट होने वाली है, इसीलिए डेविड उस ट्रक को और फास्ट कर देता है कि तभी उस ब्लास्ट के कारण उनका ट्रक पलट जाता है, मगर इसके बावजूद भी डेविड और जूडी बच गए थे और अब फाइनली उन दोनों को पैदल ही उस सिटी तक जाना पड़ता है, जिसके बाद हम मूवी के एंड में सैटेलाइट के जरिए उस सिटी की फोटो देखते हैं जहां डेविड और जूडी जा रहे थे और यहाँ पर हमें पता चलता है कि उस सिटी में भी अब कुछ लोग उस वायरस से इन्फेक्टेड हो चुके थे, जिसके कारण उस सिटी पर भी अब सोल्जर्स अटैक करने वाले थे। और इसी सस्पेंस के साथ हमारी मूवी यहाँ खत्म। गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।